आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न हमें दिया हुआ है कि दो एक ही पदार्थ की बेलनाकार छड़ों के व्यास क्रमशः हमें दिए हुए हैं d1 तथा d2। अब इन छड़ों से संचरित ऊष्मा की मात्रा, जबकि दोनों छड़ों के प्रत्येक सिरों पर समान तापांतर है, यह बताया गया है। ऊष्मा संचरण की मात्रा बराबर होगी यदि उनकी लंबाइयों में संबंध होगा। तो लंबाइयों में संबंध पूछा है कि जब समान तापांतर हो और उनमें उन दोनों छड़ों में संचरित ऊष्मा की मात्रा का मान बराबर हो, तो लंबाइयों में उनके व्यास का संबंध किस प्रकार होगा पूछा गया है। तो L1 अनुपात L2 का मान d1 अनुपात d2 के बराबर, L1 अनुपात L2 का मान d1 और d2 के अनुपात के वर्ग के बराबर बोला गया है, या L1 और L2 का अनुपात d2 अनुपात d1 के रूप में पूछा गया है, या L1 तथा L2 का अनुपात d2 तथा d1 के अनुपात के वर्ग के रूप में पूछा गया है। तो देखिए इसके आरेख को हम पहले बना, देखिए जैसे प्रश्न में बोला गया हमने दो एक ही पदार्थ से बने बेलनाकार छड़ों के संरचनाएँ बना ली है। देखिए मान लीजिए उनकी लंबाइयाँ हम क्रमशः प्रश्नानुसार जो L1 से प्रस्तुत करते हैं पहले छड़ के लिए हमने इसे पहला छड़ माना और दूसरे छड़ के लिए उसकी लंबाई को यहाँ पर हम L2 से प्रस्तुत करते हैं। ठीक है, ये हमने ले लिया। अब जैसा कि प्रश्न में बोला गया है कि उनके जो व्यास हैं वो क्रमशः क्या हैं, तो व्यास को हम यहाँ पर लेते हैं, तो व्यास क्रमशः d1 पहले के लिए और इसी तरह d2 दूसरे के लिए है। अब जैसा कि प्रश्न में बोला गया है कि इन छड़ों से संचरित ऊष्मा की मात्रा जबकि छड़ों के दोनों सिरों पर समान तापांतर है, तो हम ये मान सकते हैं कि दोनों छड़ जो हैं किसी एक गर्म स्रोत से पहली स्थिति पर जुड़े हुए हैं। पहला एक जो इनका छोर है या एक सिरा है वो गर्म स्रोत से जुड़ा हुआ है। गर्म स्रोत से जुड़े होने के कारण हम ये मानते हैं कि उनके तापमान थीटा वन तथा थीटा वन यहाँ पर होंगे पहली स्थिति पर, और दूसरी स्थिति पर क्रमशः इनके मान थीटा टू और थीटा टू ही होंगे। ठीक है, हमारे पास दो छड़ हैं तो इसे हमने दूसरा छड़ नाम दिया है। तो इनके मानों को किस प्रकार दे दें हमने, चलिए थीटा वन और थीटा टू पहले छड़ के लिए बोला है और थीटा वन डैश और थीटा टू डैश दूसरे छड़ के लिए बोला है। जबकि क्या बोला जा रहा है कि इनके दोनों सिरों पर समान तापांतर है, समान तापांतर है तो हम इसे लिख लेते हैं थीटा वन ऋण थीटा टू यहाँ पर बराबर होगा थीटा वन डैश ऋण थीटा टू डैश के। कब की स्थिति है? जब ऊष्मा संचरण की मात्रा बराबर हो। तो इनकी लंबाइयों में हमें संबंध निकालना है। जैसे प्रश्न में बोला गया है ऊष्मा संचरण की मात्रा हम बराबर करते हैं, तो प्रत्येक छड़ के लिए ऊष्मा संचरण की मात्रा कितनी होने वाली है, इसे हम Q अनुपात T कैसे इससे व्यक्त करें, इसे वन से व्यक्त करते हैं पहले छड़ के लिए, और Q अनुपात T का मान यहाँ पर हम दो से व्यक्त करते हैं। अब देखिए इनमें यदि हम सूत्र में इनके मानों को रख देते हैं तो पहले के लिए यदि ऊष्मा संचरण की मात्रा हमें सीधी रखनी है तो सीधे इसके सूत्र को हम रखेंगे। पहले के लिए जहां हम उसकी ऊष्मीय चालकता को K1 से प्रदर्शित कर रखे हुए हैं और उनके लिए अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल किससे प्रदर्शित होगा, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल A से प्रदर्शित होता है। देखिए वृत्ताकार परिच्छेद है, वृत्ताकार परिच्छेद है तो हम क्या लिख सकते हैं, इसको व्यास के रूप में पाई अनुपात चार डी वर्ग के रूप में। तो देखिए प्रत्येक छड़ के लिए उसका मान क्या होगा, ए वन का मान हमारे पास उस संदर्भ में पाई अनुपात चार डी वन वर्ग, इसी तरह ए टू का मान हमारे पास पाई अनुपात चार डी टू वर्ग के रूप में होता है, ये हमें मिला। अब देखिए क्रमशः इनके मान हम क्षेत्रफल के रूप में कैसे लिखेंगे। पहले तो हम इसे लिख देते हैं ए वन। देखिए दोनों के लिए तापांतर का मान थीटा वन थीटा टू कुछ लिखा हुआ है और यहाँ पर जो उनकी लंबाइयाँ हैं वो हमने क्रमशः एल वन तथा एल टू से प्रस्तुत करी। इसे हम एल वन से प्रस्तुत करते हैं, कैपिटल एल वन। जैसा प्रश्न में हमें उनके बीच संबंध निकालना है। इसी तरह दूसरे छड़ के लिए बात करते हैं तो उसे के टू और उसके अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल ए टू और तापांतर का मान Q one theta one dash ऋण थीटा टू डैश के रूप में हमने व्यक्त किया और नीचे यदि देखते हैं तो उनकी लंबाई L2 से व्यक्त होती है। देखिए दोनों के मान हम क्रमशः रख देते हैं A1 तथा A2 के। K1 यहाँ पर है पाई अनुपात चार हमने लिया d1 का वर्ग, यहाँ पर होगा थीटा वन ऋण थीटा टू के रूप में मान, और नीचे देखते हैं तो ये मान हमारे लिए कितना, ये हमारे लिए है L1 के रूप में। और दूसरी स्थिति पर देखें तो यहाँ पर बनता है K2, इसका मान होगा पाई अनुपात चार डी टू वर्ग के रूप में थीटा वन डैश ऋण थीटा टू डैश के रूप में। अब इसे लिख लिया हमने और नीचे हमने लिखा L2। अब देखिए जो जो मान यहाँ पर कट जाएंगे, पाई अनुपात चार पाई अनुपात चार यहाँ पर कटेंगे और यहाँ पर जैसा कि प्रश्न में बोला जा रहा है कि तापांतर का मान बराबर है तो हम उसे भी काट देते हैं। और यहाँ पर जैसा बोला जा रहा है प्रश्न में कि दोनों यदि एक ही पदार्थ से बने हैं, दोनों यदि एक ही पदार्थ से बने हैं तो उनके लिए ऊष्मा चालकता गुणांक का मान के वन तथा के टू का मान क्या होगा, बराबर होगा। इनको भी हम काट देते हैं यहाँ पर। और हमारे पास फिर बचे क्या, अब जो जो बचे हैं मान उनसे हम लिख लेते हैं d1 का वर्ग है यहाँ पर और नीचे एल वन बराबर डी टू का वर्ग है यहाँ पर और नीचे एल टू कुछ लिखा हुआ है हमारे पास, ठीक है। तो हमें क्या करना है, लंबाइयों में अनुपात यदि निकालना है तो हमने क्या किया, एल वन को उस तरफ ले गए एल वन और नीचे लिखा एल टू को। तो हमारे पास पद क्या क्या बचते हैं, यहाँ पर बनेंगे d1 वर्ग के रूप में और नीचे d2 वर्ग के रूप में हमें पास, हमारे पास ये मान आए हैं। तो हमें देखिए जो संबंध सूत्र है लंबाइयों में और उनके व्यास में कुछ इस प्रकार हमें मिला कि वो d1 अनुपात d2 के पूरे वर्ग के बराबर यहाँ पर संबंध रखते हैं। तो हमें ये सूत्र प्राप्त हुआ है जो इस प्रश्न का उत्तर होगा। तो देखिए हमारे पास विकल्प के रूप में कौन सा मान आता है, विकल्प बी जो हमें बता रहा है कि L1 तथा L2 का मान d1 और d2 के अनुपात के वर्ग के बराबर है जो हमने अभी प्राप्त किया है। ये इस प्रश्न का उत्तर होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।